नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 29 सितंबर, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Gaya में Pind Daan को लेकर सरकार की ओर से Special tour package व e-Pind Daan। भूमिहीनों के लिए नीतीश सरकार ने शुरू की नई पहल। बीएड वालों के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंची नीतीश सरकार। Pankaj Tripathi और पुलकित सम्राट की फिल्म कॉमेडी और एंटरटेनमेंट का तड़का। भारत में पहुंचकर पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने शुरू किया अभ्यास। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। SBI में 2000 probationary ऑफिसर की भर्ती के लिए आवेदन की तारीख बढ़ी। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो भारतीय स्टेट बैंक के द्वारा आयोजित की जाने वाली probationary ऑफिसर परीक्षा 2023 में सम्मिलित होने के लिए आवेदन करना चाहते थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि अब आवेदन करने की अंतिम तारीख को बढ़ाकर 3 अक्टूबर 2023 तक कर दी गई है, जबकि पहले यह तारीख 27 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई थी। मालूम हो कि इस भर्ती के तहत कुल 2000 पदों को भरा जाना है। ऐसे में इच्छुक उम्मीदवार जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह SBI की आधिकारिक वेबसाइट S B I dot C O dot in पर करियर सेक्शन में एक्टिव लिंक पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या किसी अन्य उच्च शिक्षा संस्थान से किसी भी विषय में स्नातक होना चाहिए और आयु 1 अप्रैल 2023 को 21 वर्ष से 30 वर्ष के बीच होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए उम्मीदवार जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। Gaya में Pind Daan को लेकर सरकार की ओर से Special tour package व e-Pind Daan। बीते दिन Gaya में लगने वाले विश्व प्रसिद्ध पितृपक्ष मेले की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में इसको लेकर Bihar पर्यटन विकास निगम की ओर से लोगों को सुविधा मुहैया कराने के लिए पितृपक्ष tour package तैयार किया गया है, जो कि 5 तरह के हैं। बता दें कि इस पैकेज के तहत मिलने वाली सुविधा व सहायता के लिए तीर्थयात्रियों को प्रति तीर्थयात्री कम से कम ग्यारह हजार दो सौ पचास रुपए व अत्याधुनिक सुविधाओं के लिए अधिकतम इक्कीस हजार एक सौ रुपए भुगतान करने होंगे। मालूम हो कि तीर्थयात्रियों को यह भुगतान कॉरपोरेशन के पास करना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस tour package में एक यात्री, दो यात्री व एक समूह में आने वाले 4 तीर्थयात्रियों के लिए अलग अलग शुल्क निर्धारित किया गया है। वहीं अगर e-Pind Daan के बारे में बात करें तो इसके लिए यात्री को तेईस हजार रुपए देने होंगे, जिसमें Pind Daan से जुड़े सारे शुल्क शामिल होंगे। ऐसे में इन सुविधाओं को पाने के लिए W W W dot B S T D C dot Bihar dot G O V dot in या B S T D C at the rate Gmail dot com के माध्यम से पा सकते हैं। भूमिहीनों के लिए नीतीश सरकार ने शुरू की नई पहल। राज्य में भूमिहीनों को बसाने के लिए सरकार की ओर से पर्चा तैयार किया जा रहा है। इसको लेकर सीओ और आरओ को जमीन की व्यवस्था जल्द कराने के निर्देश दिए गए हैं। मालूम हो कि इस पहल से राज्य के सभी भूमिहीन लोगों को जमीन का पर्चा व मकान मिलेगा। इस संबंध में राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री आलोक मेहता के द्वारा प्रेस वार्ता में जानकारी देते हुए बताया गया है कि गलत तरीके से जमीन की बंदोबस्त या जमाबंदी कायम करा ली गई है। अगर गलत तरह से किसी के कब्जे में सरकारी जमीन चली गई है तो ऐसी जमीन को मुक्त कराया जाएगा। मंत्री ने कहा कि ऑपरेशन संकल्प की शुरुआत की गई है। इस ऑपरेशन के माध्यम से सरकार की छिपी हुई जमीन को निकाला जाएगा और फिर इन जमीनों पर सरकारी योजनाओं से जुड़ा भवन व अन्य कार्य होगा। इसके साथ ही बासविहीन को आवश्यकता अनुसार इस्तेमाल के लिए जमीन भी दिए जाएंगे। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Anamika के बारे में। Anamika एक समकालीन भारतीय कवित्री, सामाजिक कार्यकर्ता और उपन्यासकार है जो हिंदी में लिखती हैं और एक आलोचक हैं जो अंग्रेजी में लिखती हैं। My typewriter is my piano उनका अंग्रेजी में अनुवादित कविताओं का संग्रह है। वह अपनी नारीवादी कविता के लिए जानी जाती हैं। इनका जन्म 17 अगस्त 1961 को Bihar के muzaffarpur में हुआ था। तीन मूर्ति भवन दिल्ली में एक फेलो के रूप में उनके शोध का वर्तमान विषय समकालीन ब्रिटिश और हिंदी कविता में महिलाओं का तुलनात्मक अध्ययन है। 2020 में उनकी कविता टोकरी में दिगंत उनकी गाथा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार और 2014 में वह इस पुरस्कार के पैंसठ साल के इतिहास में पुरस्कार जीतने वाली पहली और एकमात्र महिला कवयित्री हैं। इनके काव्य संग्रह में टोकरी में दिगंत, अनुष्टुप, डूब धान, खुरदारी, हथेलिया और पानी को सब याद था शामिल है। उनकी कविताओं का अनुवाद विभिन्न भारतीय और विदेशी भाषाओं में हुआ है। वह राजभाषा परिषद पुरस्कार, साहित्यकार सम्मान, गिरिजा कुमार माथुर सम्मान, साहित्य सेतु सम्मान आदि से पुरस्कृत की गई हैं। Chhath से पहले Bihar की राजधानी से तीन नई ट्रेनों की हुई शुरुआत। Chhath से पहले Bihar की राजधानी patna से बेंगलुरु और उधमपुर के लिए तीन नई ट्रेनों की शुरुआत की गई है। बता दें कि ट्रेन फेस्टिवल स्पेशल ट्रेन नहीं है बल्कि रेगुलर ट्रेन है। मिली जानकारी के अनुसार अक्टूबर महीने में इन तीनों ट्रेनों का शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। मालूम हो कि इन तीनों ट्रेनों के परिचालन को लेकर पूर्व मध्य रेलवे से रेलवे बोर्ड को प्रस्ताव भेजा गया था। ऐसे में मिली जानकारी के अनुसार दोनों ट्रेनों का अप्रूवल फाइनल स्टेज में है, जल्द ही इसकी आधिकारिक घोषणा होगी। इसके अलावा patna से दिल्ली के लिए मिनी संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस और 16 कोच वाली वंदे भारत एक्सप्रेस का प्रस्ताव भी भेजा गया है। ऐसे में वंदे भारत की स्लीपर रैक उपलब्ध होने से बाद इसे पूर्व मध्य रेल को उपलब्ध कराया जाएगा। Bihar में निःशुल्क मिलेगा रेबीज रोधी टीका। आज के समय में दुनिया भर में रेबीज एक गंभीर स्वास्थ्य चिंता का विषय बन गया है। अगर सही समय पर इसका इलाज न करवाया जाए तो इससे लोगों की जान भी चली जाती है। बता दें, किसी को देखते हुए बीते दिन यानी कि 28 सितंबर से राज्य सरकार के द्वारा रेबीज रोधी टीका को निःशुल्क कर दिया गया है और इसके लिए अभियान भी चलाया जा रहा। बता दें कि इस बात की जानकारी पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग की अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एन विजय लक्ष्मी के द्वारा दी गई है। उन्होंने बताया कि अब राज्य, जिला एवं अनुमंडल स्तर के पशु चिकित्सा केंद्रों पर निःशुल्क टीकाकरण अभियान चलाया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पशु के काटने के 24 घंटे के भीतर रेबीज रोधी टीका लगवाना चाहिए और फिर उसके बाद 3, 7, 14, 28 व 90 दिन पर Anti-rabies टीका दिलवाना चाहिए।
BPSC उनहत्तरवीं PT परीक्षा को लेकर Secretary Ravi Bhushan ने दी ये जानकारी। अगर आप भी 30 सितंबर को BPSC उनहत्तरवीं परीक्षा में भाग लेने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इस परीक्षा को लेकर BPSC के Secretary Ravi Bhushan के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर बताया गया है कि इस परीक्षा के लिए Bihar की राजधानी patna में कुल 35 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें बीस हजार नौ सौ अस्सी अभ्यर्थियों के लिए बैठने की व्यवस्था होगी। उन्होंने बताया कि यह परीक्षा राज्य के इकतीस जिला मुख्यालयों के चार सौ अट्ठासी परीक्षा केंद्र में आयोजित की जाएगी। उन्होंने कहा कि अभ्यर्थियों को परीक्षा प्रारंभ होने के ढाई घंटा पूर्व परीक्षा केंद्र में प्रवेश करना होगा, क्योंकि परीक्षा शुरू होने के एक घंटा पहले परीक्षा केंद्र में प्रवेश बंद कर दिया जाएगा। प्रत्येक परीक्षा कक्षा एवं प्रवेश द्वार पर सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे। प्रत्येक परीक्षा केंद्रों पर अभ्यर्थियों की पहचान हेतु बायोमेट्रिक अटेंडेंस और फेस पहचान की व्यवस्था की गई है। प्रत्येक परीक्षा केंद्रों के लिए जैमर की व्यवस्था की गई है। इसके अलावा अफवाह फैलाने वालों पर भी कड़ी नजर रखी जाएगी। कारखानों को कराना होगा हर साल थर्ड पार्टी सुरक्षा ऑडिट। राज्य सरकार के श्रम संसाधन विभाग के द्वारा कामगारों को सुरक्षा मुहैया कराने के लिए निर्णय लिया गया है कि अब राज्य के सभी कल कारखाने को third party audit कराना होगा और ऑडिट रिपोर्ट को भी ऑनलाइन दिया जाएगा। बता दें कि ऐसा होने से कारखानों में कामगारों के लिए क्या-क्या सुरक्षा की व्यवस्था की गई है, इसकी जांच भी थर्ड पार्टी की ओर से ही की जा पाएगी। बता दें कि थर्ड पार्टी के जांच के दौरान कारखाना के मशीनों की भी जांच की जाएगी और एक रिपोर्ट तैयार की जाएगी। इसके अलावा आपदा के दौरान कामगारों के लिए क्या-क्या व्यवस्था की गई है, इसका अलग से एक रिपोर्ट तैयार किया जाएगा। ऐसे में अगर जांच के दौरान किसी तरह की कोई कमी पाई जाती है तो कार्रवाई की जाएगी और जहां नियम का पालन बिल्कुल भी नहीं किया जाएगा वैसे सभी कारखानों को नोटिस दिया जाएगा। अब नेपाल लेकर नहीं जा सकेंगे सौ रुपए से अधिक का भारतीय नोट। इन दिनों नेपाल सरकार की ओर से कई नए नए फरमान जारी किए जा रहे हैं, जिससे कि भारत के लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा। इसी कड़ी में नेपाल सरकार की ओर से एक और नया फरमान जारी किया गया है, जो कि भारतीय मुद्रा को लेकर है। दरअसल दरअसल नेपाल राष्ट्र बैंक की ओर से जारी की गई अधिसूचना के अनुसार नेपाल में अब भारत के सौ रुपए से ज्यादा के नोटों के प्रचलन को रोक दिया गया है और साथ ही यह भी लिमिट लगा दिया गया है कि अब पाँच हजार रुपए से ज्यादा रुपए कोई लेकर नेपाल नहीं जा सकता। ऐसे में अगर आप पाँच हजार तक रुपए लेकर भी नेपाल जा रहे हैं तो उसमें भी केवल सौ के या उसके नीचे के भारतीय नोट होने चाहिए। बता दें कि अधिसूचना में स्पष्ट रूप से प्रतिबंधित दर वाले नोट नहीं रखने व नेपाल के अंदर नेपाली मुद्रा में ही व्यापार करने का जिक्र है। मालूम हो कि अधिसूचना के मुताबिक नेपाल से भारत आने वाले नागरिकों को खुद के साथ पच्चीस हजार रुपए तक नकद लाने की अनुमति दी गई है। वहीं चिकित्सा कारणों से ये रकम पचास हजार रुपए तक हो सकती है। Bihar की चंपारण mutton ऑस्कर के बाद पहुंची चीन। Bihar के रंजन कुमार की बनाई शॉर्ट फिल्म चंपारण mutton का चयन 17 से 24 नवंबर तक बीजिंग फिल्म अकादमी में आयोजित होने वाले 22वें अंतर्राष्ट्रीय छात्र फिल्म और वीडियो फेस्टिवल के लिए किया गया है। ऐसे में अब इस फिल्म को न केवल देश बल्कि पूरी दुनिया देखेगी। मालूम हो कि इसके पहले इस फिल्म को ऑस्कर स्टूडेंट एकेडमी की सेमीफाइनल में शामिल किया जा चुका है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar की चंपारण mutton ऑस्कर के बाद पहुंची चीन। पंचानवे देशों से कुल 2360 कार्यों का चयन किया गया है। इसके बाद 40 प्रारंभिक न्यायाधीशों ने समीक्षा कर 77 उत्कृष्ट कार्यों को इस साल के ISFVF के लिए शॉर्टलिस्ट किया, जिसमें एक चंपारण मटन भी शामिल है। अब इस फेस्टिवल में इस फिल्म की स्क्रीनिंग की जाएगी और इस दौरान वहां सभी चयनित कार्यों को करने वाले उपस्थित रहेंगे। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे रॉयल भूटान मठ के बारे में। रॉयल भूटान मठ Bihar के बोध Gaya में स्थित एक शानदार बौद्ध मठ और मंदिर है। गौतम बुद्ध के जीवन से महत्वपूर्ण उदाहरणों को मिट्टी की नक्काशी में दर्शाने वाला मठ के रूप में प्रसिद्ध है, जो दुनिया भर से लाखों बौद्ध अनुयायियों को अपनी तरफ आकर्षित करती है। भूटान के राजा ने इस मठ का निर्माण भगवान बुद्ध को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए करवाया था। यह मठ निश्चित रूप से अपनी शानदार वास्तुकला, शांति और भगवान बुद्ध की सात फीट ऊंची प्रतिमा से आपको प्रभावित करेगा। शाश्वत शांति की तलाश में दुनिया के विभिन्न हिस्सों से लोग इस मठ में आते हैं। बौद्ध मानते हैं कि भिक्षुओं की आध्यात्मिक खोज से पूरे समुदाय का लाभ होता है और उनके अनुष्ठान समृद्धि और सुरक्षा लाते हैं। बीएड वालों के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंची नीतीश सरकार। कुछ समय पहले Bihar लोक सेवा आयोग की ओर से यह निर्णय लिया गया था कि बीएड पास अभ्यर्थी कक्षा पहली से लेकर पांचवीं तक के शिक्षक नहीं बन पाएंगे और शिक्षक भर्ती में शामिल बीएड पास कैंडिडेट्स के रिजल्ट को रोक दिया गया था। इसी को लेकर अब Bihar सरकार बीएड वालों को भी योग्य बनाने की अपनी मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करवाई गई है। मालूम हो कि इससे पहले यह मामला patna हाईकोर्ट भी पहुंच चुका है, जहां patna हाईकोर्ट के द्वारा Bihar सरकार की दलील को खारिज करते हुए कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला Bihar में भी लागू होगा, जिसका मतलब यह हुआ कि बीएड पास अभ्यर्थी प्राइमरी टीचर नहीं बन सकेंगे। ऐसे में इसी फैसले के आधार पर Bihar सरकार के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में विशेष अनुमति याचिका दायर करवाई गई है। हालांकि अब तक इस याचिका पर कब सुनवाई होगी उसकी तारीख सामने नहीं आई है। Pankaj Tripathi और पुलकित सम्राट की फिल्म कॉमेडी और एंटरटेनमेंट का तड़का। बीते दिन यानी कि 28 सितंबर को बॉलीवुड के उम्दा एक्टर Pankaj Tripathi, पुलकित सम्राट, वरुण शर्मा और ऋचा चड्ढा की फिल्म फुकरे तीन सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। ऐसे में इस फिल्म को देखने के बाद दर्शकों के द्वारा ट्विटर पर अपने तरह तरह के रिएक्शन दिए गए हैं। एक यूजर के द्वारा लिखा गया है कि फिल्म में Pankaj Tripathi ने काफी शानदार एक्टिंग की है, हमेशा की तरह उन्होंने दिल जीत लिया है। वहीं दूसरे यूजर ने लिखा कि जवान के बाद कोई फिल्म देखने लायक है तो वो ये है। कुल मिलाकर मूवी अच्छी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस फिल्म में लोगों को ऋचा चड्ढा की एक्टिंग काफी पसंद आ रही। मालूम हो कि इस फिल्म के पहले दो पार्ट को भी लोगों के द्वारा खूब पसंद किया गया था। सिपाही भर्ती परीक्षा में सेटिंग कराने वाले गिरोह के पांच युवक हुए गिरफ्तार। एक अक्टूबर को होने वाली Bihar पुलिस सिपाही भर्ती परीक्षा में छौड़ाही ओपी अंतर्गत नकल फर्जीवाड़े होने की योजना को लेकर मिली गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस के द्वारा सेटिंग कराने वाले गिरोह के पांच युवक को गिरफ्तार किया गया है और साथ ही तैंतीस वॉकी टॉकी, सोलह ब्लूटूथ डिवाइस, छह मोबाइल, एक पेन ड्राइव, एक सौ छत्तीस एडमिट कार्ड, तिहत्तर पीस एकम्बा का भरा हुआ फॉर्म, तीन पीस खाली फॉर्म एवं दो लाख रुपए भी बरामद किए गए हैं। बता दें कि जिन पांच युवकों की गिरफ्तारी की गई है उनकी पहचान सुनील कुमार, गुलशन कुमार, रामबाबू कुमार, अभय कुमार और बिट्टू कुमार के रूप में की गई है। वहीं फिलहाल इस गिरोह से जुड़े अन्य फरार अभियुक्तों की छापेमारी की जा रही है।
आवास बोर्ड अब नहीं बनाएगा फ्लैट या मकान, केवल करेगा ये काम। Bihar सरकार की ओर से एक बार फिर से आवास बोर्ड की स्थिति को बेहतर बनाने की कवायद शुरू कर दी गई है, जिसके बाद अब आवास बोर्ड के द्वारा विभिन्न शहरों में अलग अलग साइज के आवासीय व कमर्शियल भूखंड बेचे जाएंगे। बता दें कि बीते तीस सालों से राज्य के जिन जिन शहरों में फ्लैट व मकानों के प्रोजेक्ट अधूरे रह गए हैं और उनका आवंटन नहीं हो सका है, ऐसे प्लॉट को लेआउट में बेचा जाएगा, जिसमें सबसे पहले सासाराम और डालमिया नगर के लेआउट प्लान को मंजूर कर दिया गया है। मालूम हो कि आवास बोर्ड के द्वारा सासाराम में आसिकपुर और डालमिया नगर के मथुरापुर में प्लाटिंग के लिए लेआउट तैयार किया गया है, जिसमें कुल नौ सौ उनचास भूखंड है। वहीं इसके अलावा Bihar की राजधानी patna के बहादुरपुर और लोहिया नगर में नए सिरे से लेआउट तैयार किया जाएगा। प्रदेश में बारिश की संभावना न के बराबर। Bihar में मौसम का मिजाज एक बार फिर से बदल गया है। बदलते हालात के बीच में अब तापमान में बढ़ोतरी होने लगी है। पिछले दिनों हुई बारिश के बाद से तापमान में कमी देखने को मिली थी, लेकिन अब एक बार फिर से तापमान में बढ़ोतरी देखी जा रही है। बढ़ते तापमान के बीच में लोगों को उमस से काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा। हालांकि मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि नमी और गर्मी के कारण आसमान में कहीं कहीं बादल बन रहे हैं, जिसके कारण प्रदेश के कुछ हिस्सों में बारिश देखी गई है। बारिश को लेकर जारी पूर्वानुमान में यह बताया गया है कि प्रदेश में उनतीस सितंबर यानी कि आज बारिश होने की संभावना न के बराबर है। वहीं तीस सितंबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के दक्षिणी भागों के जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। साथ ही यह भी कहा जा रहा है कि इस पूरे सप्ताह में बारिश होने की पूरी संभावना है। चार से ग्यारह दिसंबर तक बैंकों में रहेगी हड़ताल। चार से ग्यारह दिसंबर तक बैंक कर्मियों के द्वारा सार्वजनिक क्षेत्रों में बैंकों में पर्याप्त भर्तियों की मांग और नियमित नौकरियों की आउटसोर्सिंग को लेकर हड़ताल की जाने वाली है। वहीं अगर इसके बावजूद भी उनकी मांगों को लेकर कोई निर्णय नहीं लिया जाता है तो आगे चलकर वर्ष दो हज़ार चौबीस के जनवरी महीने में दो से लेकर छह जनवरी तक राज्य स्तरीय हड़ताल किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि चार से ग्यारह दिसंबर तक चलने वाले हड़ताल क्रमवार तरीके से चलेंगे, जिसमें से चार दिसंबर को PNB, Punjab and Sind bank और SBI के द्वारा हड़ताल किया जाएगा। तो वहीं पाँच दिसंबर को बैंक ऑफ बड़ौदा और बैंक ऑफ इंडिया में, इसके अलावा छह दिसंबर को केनरा बैंक और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में, सात दिसंबर को इंडियन बैंक और यूको बैंक में, आठ दिसंबर को यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और बैंक ऑफ महाराष्ट्र में और फिर ग्यारह दिसंबर को सभी प्राइवेट बैंक में हड़ताल रहेंगे। CM Nitish ने कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन के निधन पर व्यक्त की शोक संवेदना। अट्ठाईस सितंबर को भारत के महान कृषि वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन का तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में अंठानवे साल की उम्र में निधन हो गया। मालूम हो कि इन्हें भारत में हरित क्रांति के जनक के तौर पर जाना जाता है। वहीं उनके निधन पर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा गहरी शोक संवेदना व्यक्त की गई है। उन्होंने कहा कि डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को भारत के हरित क्रांति का पिता भी कहा जाता है। वे महान कृषि वैज्ञानिक थे। देश के नाजुक वक्त में उन्होंने कृषि क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य किए, जिससे देश की खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित हुई। उन्नीस सौ साठ के दशक में उन्हें अमेरिकी वैज्ञानिक नॉर्मन बोरलॉग और दूसरे कई वैज्ञानिकों के साथ मिलकर गेहूं की उच्च पैदावार वाली किस्म का बीज विकसित किया था, जिससे भारत खाद्यान्न मामले में आत्मनिर्भर बन गया था। इन्हें उन्नीस में पद्मश्री, वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में पद्म भूषण और उन्नीस सौ नवासी में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। इनके कार्यों की सराहना सिर्फ भारत ही नहीं दुनिया भर में होती रही है। इनके निधन के समाचार से गहरा दुख हुआ है। यह देश के लिए अपूर्णीय क्षति है। दिवंगत आत्मा की चीर शांति तथा उनके परिजनों को दुख की इस घड़ी में धैर्य धारण करने की शक्ति प्रदान करने की ईश्वर से प्रार्थना की है। आरजेडी ने मांगी एमपी मनोज झा के लिए अमित शाह से सुरक्षा। आरजेडी की ओर से गृह मंत्री अमित शाह को एक पत्र लिखकर राज्यसभा सांसद मनोज झा की सुरक्षा को लेकर चिंता जताई गई है। बता दें कि पत्र में लिखा गया है कि राज्यसभा सांसद मनोज झा जिस तरह से जानलेवा हमला करने की धमकी दी जा रही है, यह चिंता का विषय है। धमकी देने वालों में भाजपा विधायक राघवेंद्र प्रताप सिंह ने गर्दन तक काटने की बात कही है। पूर्व सांसद ने तो जीभ काटकर आसन तक फेंकने की बात कही है। पूर्व मंत्री सह विधायक नीरज बबलू ने भी जीभ काटने की धमकी दी है। इस आक्रोश और तल्खी भरे वक्तव्य से मनोज झा जी को जान का खतरा भी हो सकता है और यह बात मंत्रालय के संज्ञान में होगा ही। आपको ज्ञात है कि सुरक्षा कवच में रहने वाले कालांतर में भी उन्हें भी जान गंवानी पड़ी। पत्र में लिखा गया है कि मनोज झा बुद्धिजीवी, सभ्य व शांत प्रवृत्ति के इंसान हैं। अपने बौद्धिक वक्तव्य के कारण श्रेष्ठ सांसद का खिताब भी प्राप्त किया है, जिससे Bihar और देश का गौरव बढ़ा है। ऐसे गौरवशाली प्रतिभा के धनी व्यक्ति का संरक्षण सरकार का कर्तव्य भी है। अतः अनुरोध है कि मनोज झा को वाई श्रेणी की सुरक्षा प्रदान की जाए ताकि वह सुरक्षित महसूस कर सके। कृपया इसे गंभीरता से लेने की कृपा करें। CM Nitish के एनडीए में आने पर ललन सिंह के बयान पर सम्राट चौधरी का जवाब। इन दिनों Bihar के राजनीतिक गलियारों में एक बार फिर से चर्चा तेज हो गई है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार फिर से एनडीए में शामिल हो सकते हैं। इसी को लेकर जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के द्वारा बड़ा बयान देते हुए कहा गया कि नीतीश कुमार अब बीजेपी में थूकने भी नहीं जाएंगे। अब उनके इसी बयान पर Bihar बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा पलटवार किया गया है। उन्होंने कहा कि बीजेपी नीतीश कुमार की कृपा से नहीं है, बल्कि नीतीश कुमार बीजेपी की कृपा से हैं। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार भाजपा की कृपा से ही मुख्यमंत्री बने हैं। उनकी उत्पत्ति भाजपा से हुई थी, वो पहले मुख्यमंत्री नहीं बने थे, बीजेपी की कृपा से मुख्यमंत्री बने हैं। उन्होंने कहा कि लालू यादव ने भी उन्हें पहले से पलटू मार कहते थे, अब हम लोगों ने भी पलटू मार घोषित उन्हें कर दिया है। उनका कोई भरोसा नहीं है कि वह कब किधर पलट मारेंगे। भारत में पहुंचकर पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने शुरू किया अभ्यास। बीते 27 सितंबर को पूरे सात वर्षों के बाद पाकिस्तान की क्रिकेट टीम भारत पहुंच चुकी है। वहीं भारत पहुंचने के बाद अब पाकिस्तानी टीम का प्रशिक्षण सत्र भी शुरू हो गया है। बता दें कि पाकिस्तानी टीम ने अपना पहला प्रशिक्षण सत्र हैदराबाद के राजीव गांधी स्टेडियम में किया। वहीं इस सत्र में पाकिस्तान के जिन खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया उसमें बाबर आजम, साहिब हसन अली, हारिस रऊफ, इफ्तिखार अहमद, सलमान अली आगा, फखर जमान, मोहम्मद वासिम जूनियर, मोहम्मद हारिस और जमान खान रहे। मालूम हो कि पाकिस्तान विश्व कप में नीदरलैंड्स के विरुद्ध अपना अभियान शुरू करने से पहले 29 सितंबर को न्यूजीलैंड और 3 अक्टूबर को ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध अभ्यास मैच खेलेगी।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। Madras chamber of commerce and industry की स्थापना अठारह सौ छत्तीस में हुई। आरती शाह ने उन्नीस सौ उनसठ में इंग्लिश चैनल को तैरकर पार किया। कोलकाता में बिरला तारामंडल उन्नीस सौ बासठ को खुला। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी फेडरेशन की ताजा रैंकिंग में विजेंदर को 2009 में 75 किलोग्राम में 2700 अंकों के साथ में पहला स्थान दिया गया। भारत के पहले राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ब्रिजेश मिश्र का जन्म उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुआ। अभिनेता, निर्माता, निर्देशक महमूद अली का जन्म उन्नीस सौ बत्तीस में हुआ था। भारत के अड़तीसवें मुख्य न्यायाधीश एस एच कपाड़िया का जन्म उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ। प्रसिद्ध महिला क्रांतिकारी मातंगिनी हजारा का निधन उन्नीस सौ बयालीस में हुआ। पश्चिम बंगाल के प्रसिद्ध क्रांतिकारी गोपाल सेन का निधन उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ। मलयालम भाषा की प्रसिद्ध कवित्री बालमणि अम्मा का निधन दो हज़ार चार में हुआ। भारतीय सिनेमा के अभिनेता टॉम ऑल्टर का निधन दो हज़ार सत्रह में हुआ। आज के दिन को विश्व हृदय दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। वायरल में आज हम बात करेंगे मोबाइल टावर लगाने के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे मोबाइल टावर लगाने के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक टीआरएआई यानी कि telecom regulatory authority of India नामक कंपनी मोबाइल टावर लगाने के लिए पंजीकरण शुल्क के रूप में तीन हजार आठ सौ रुपए मांग रही है और पैंतालीस हजार रुपए का मासिक किराया और चालीस लाख रुपए का अग्रिम भुगतान देने का दावा कर रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह पत्र फर्जी है। टीआरएआई कभी भी ऐसा कोई पत्र जारी नहीं करता है। अब बदला बदला नजर आएगा आपको आपका पसंदीदा व्हाट्सएप। व्हाट्सएप एंड्रॉइड यूजर्स के लिए जल्द ही अपने इंटरफेस का डिजाइन बदलने जा रहा है। इस बदलाव में व्हाट्सएप के डिजाइन के साथ कलर भी बदल जाएंगे। आपको बता दें कि अब व्हाट्सएप के लिए ग्रीन कलर पुरानी बात हो जाएगी। साथ ही मेटा व्हाट्सएप के कुछ मेन्यू में भी बदलाव कर सकती है। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो द्वारा साझा किए गए स्क्रीनशॉट के अनुसार व्हाट्सएप मैसेजिंग ऐप के यू आई में बदलाव करेगा। इसके अनुसार नेविगेशन बार जैसे स्टेटस, चैट और अन्य टैब को व्हाट्सएप के नीचे की तरफ जगह दी जाएगी। इसके अलावा व्हाट्सएप ने कम्युनिटी टैब को एक नई जगह दी है। इसके साथ ही ऐप के ऊपर के हिस्से से ग्रीन कलर को हटाया जाएगा। रिपोर्ट के अनुसार ग्रीन कलर तो वैसा ही रहेगा, लेकिन हल्के रंग में। वहीं एंड्रॉइड ऐप में नीचे की तरफ जो व्हाट्सएप लिखा होता है वो व्हाइट की जगह ग्रीन हो जाएगा। इसके साथ ही मैसेज बटन राइट साइड नीचे की तरफ खिसक दिया जाएगा। इसके अलावा ऊपर की तरफ कुछ फिल्टर बटन्स आ जाएंगे, जिनमें ऑल, अनरीड, पर्सनल और बिजनेस शामिल होंगे। इन फिल्टर के जरिए आप मैसेजेस को आसानी से ढूंढ पाएंगे। जब आप किसी स्पेस फिल्टर का चुनाव करते हैं तो यह ग्रीन हो जाता है। वहीं व्हाट्सएप ऐप के टॉप पर एक प्रोफाइल आइकन भी जोड़ा गया है। टॉप पर सर्च बार आइकन के साथ साथ कैमरा आइकन भी रहेगा जैसा पहले था। सड़क बनाने में होगा कचरे का इस्तेमाल, नितिन गडकरी। बीते दिन केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा एक संवाददाता सम्मेलन में कहा गया कि उनके मंत्रालय के द्वारा सड़क निर्माण में शहरी कचरे के इस्तेमाल को लेकर एक नीति तैयार करने का काम किया जा रहा है और साथ ही सरकार के द्वारा जीवाश्म ईंधन के इस्तेमाल नहीं करने के लिए भी निर्माण उपकरण विनिर्माताओं को प्रोत्साहन देने पर भी विचार किया जा रहा। विभाग के द्वारा कार्बन मुक्त क्षेत्र बनाने के लिए कई पहल किए गए हैं, जिसके अंतर्गत दिल्ली एवं जयपुर के बीच इलेक्ट्रिक राजमार्ग का विकास करना भी शामिल है। उन्होंने बताया कि इलेक्ट्रिक राजमार्ग भी बिजली से चलने वाली रेलगाड़ियों की तरह ही एक व्यवस्था है, जिसमें वाहनों के लिए निर्दिष्ट राजमार्ग के ऊपर इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन लगा होगा। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि BPSC, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपा करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस दिन अंतर्राष्ट्रीय नदी दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए चौबीस सितंबर, ऑप्शन बी बीस सितंबर, ऑप्शन सी बाईस सितंबर, ऑप्शन डी छब्बीस सितंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चौबीस सितंबर। अगला सवाल, हाल ही में कौन सी टीम आईसीसी के तीनों फॉर्मेट में नंबर एक टीम बनी हुई है? ऑप्शन ए भारतीय क्रिकेट टीम, ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलियाई cricket team, option C Sri Lanka cricket team, option D Bangladesh cricket team. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए भारतीय क्रिकेट टीम। अगला सवाल, Bihar में सबसे ज्यादा गर्म जल कुंड कहाँ स्थित है? Option A Nawada, option B Munger, option C Rajgir, option D Darbhanga. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी राजगीर। अगला सवाल, भारत का प्राचीनतम विश्वविद्यालय जो कि Bihar में स्थित है कौन है? Option A Takshashila, option B Nalanda, option C Vikramshila, option D Odantapuri. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी nalanda. अगला सवाल, भगवान नरसिंह का अवतार स्थल Bihar के किस जिले में अवस्थित है? ऑप्शन ए Saharsa, option B Purnia, option C Katihar, option D Pawapuri. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी purnea. बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, मोहम्मद फहीम, जीवन पासवान, राजीव कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, अनवर करीम खान, अतीक खान, प्रयाग सिंह, मोहम्मद सकीर हुसैन, मंटू कुमार, सूर्यकांत यादव, नरेश राम, मोहम्मद असलम, विद्यासागर, अभिमन्यु कुमार, बाबूलाल मरांडी, राजकिशोर महतो। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar में किसानों के उत्थान के लिए सरकार को क्या-क्या अहम कदम उठाने की जरूरत है?
अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।